दुख भरी दुनिया में आंसू में बहाता रहा। दुख भरी दुनिया में आंसू में बहाता रहा। ढूंढे कई सहारे मैंने, फिर भी बेसहारा रहा। दुख भरी दुनिया में। दौलत थी सब कुछ था, ना थी खुशी दिल में मेरे। दौलत थी सब कुछ था, ना थी खुशी दिल में मेरे। ढूंढी बहुत शांति मैंने, फिर भी दिल अशांत रहा। दुख भरी दुनिया में आंसू में बहाता रहा। ढूंढे कई सहारे मैंने, फिर भी बेसहारा रहा। दुख भरी दुनिया में। यीशु से ये ना देखा गया, आंसू को मेरे पोंछ दिया। यीशु से ये ना देखा गया, आंसू को मेरे पोंछ दिया। शांति से दिल भर दिया, वो ही सच्चा किनारा मिला। दुख भरी दुनिया में आंसू मैं बहाता रहा। ढूंढे कई सहारे मैंने, फिर भी बेसहारा रहा। दुख भरी दुनिया में।
यीशु मसीह के मीठे और मधुर महान नाम से आप सबों को फिर से एक बार मैं सलाम करता हूँ, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उन्होंने अपने इकलौते पुत्र को दे दिया ताकि हम उस पर विश्वास करें और अनंत जीवन पाए। मेरे दोस्तों, आज हम लोगों को उनके बारे में सीखने की ज़रूरत है कि हमारा परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है जो इस दुनिया में आया और लोगों से बहुत सी वादाएं करके गया है। प्रभु यीशु मसीह, उस वादाएं को हम लोगों को याद करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा यीशु मसीह आने वाला परमेश्वर है, वो ज़रूर आएगा। इसलिए हम लोगों को उनका इंतज़ार करना है। इसलिए आइए हम उनके बारे में प्रार्थना करेंगे। दीनदयाल पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद देते हैं कि तू दया का सागर परमेश्वर है। तूने हम सब लोगों को इस संसार में भेजा है कि हम लोग तेरे बारे में सोच सकते हैं, तेरी महिमा, तेरे बड़ाई को कर सकते हैं। इसके लिए धन्यवाद देते हैं। धन्यवाद देते हैं ये मौका के लिए कि तूने हमें यहाँ खड़ा किया है कि हम इन भाइयों को तेरे आने के बारे में बता सकते हैं। सारी चिंता, सारी समस्या तेरे हाथों में देते हैं। अपनी होली स्पिरिट को भेज कि हम तेरे बारे में सीख सकें और लोगों को बता सकें। सारी चिंता तेरे हाथों में देते हुए यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन। मेरे दोस्तों, आज हम सबों को यीशु मसीह के दूसरी आगमन के बारे में सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा यीशु मसीह इस दुनिया में आया था और बहुत से लोगों को काम दिखाया, बहुत से लोगों को प्यार दिखलाया कि परमेश्वर का प्यार कैसा होता है, परमेश्वर का काम कैसा होता है। मेरे दोस्तों, हम लोग सीखे हैं, हम लोग जानते हैं कि हमारा परमेश्वर परमेश्वर है। उन्होंने इस दुनिया में आया तो बहुत से सच्चाई मार्ग दिखाया, बहुत से लोगों को उद्धार दिया, बहुत से लोगों को पैर दिया आंख दिया और लोगों को जिलाया प्रभु यीशु मसीह ने। हम लोग जानते हैं, बहुत से लोगों के बारे में सुने हैं कि इस दुनिया में हमारा यीशु मसीह आया था और लोगों को चंगाई देता था। इसलिए आज हम लोगों को उसके बारे में भूलने का ज़रूरत नहीं है। उसका, उसने लोगों को वादा किया कि मैं जा रहा हूँ और फिर मैं आऊँगा। इसलिए हम लोगों को आज उसके बारे में जानने की ज़रूरत है, क्योंकि दूसरी आगमन बताती है कि उसका एक वादा है, उन्होंने वादा किया और निभाएगा। और तीसरा एक वाचा है, उन्होंने वाचा बांधा कि मैं जरूर आऊंगा। हम लोगों को उसके वादा और उसके वाचा को भूलने का जरूरत नहीं है। हम मनुष्य के जैसा वो नहीं है जो कह दिया और नहीं किया, वैसा बात नहीं है। हमारे बहुत से भविष्यवक्ता लोग भी उनके पहली आगमन की, पहली जन्म के बारे में उन्होंने बहुत सी भविष्यवाणी करके दिया और ठीक उसी प्रकार से हुआ। मेरे दोस्तों, आज जब उनके भविष्यवक्ता सही बात बोला, सही बात हुआ, तो क्या मेरा परमेश्वर झूठा हो सकता है? नहीं हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है। हमारा परमेश्वर ने वादा करके गया है, होगा। हमारा परमेश्वर वादा किया है, मैं आऊँगा, जरूर आएगा। इसलिए हम लोगों को भूलने की ज़रूरत नहीं है, उनको याद करने की ज़रूरत है। इसलिए हम लोग यहाँ पर एक वर्स पढ़ेंगे प्रेरितों पाठ से, और वो है प्रेरितों एक के दस और ग्यारह। दस और ग्यारह वचन हम लोग पढ़ेंगे। क्या कहता है? दस में ये कहता है, उसके जाते समय जब वे आकाश की ओर ताक रहे थे तो देखो दो पुरुष श्वेत वस्त्र पहने हुए उनके पास आ खड़े हुए, और उसने कहा, हे गलीली पुरुषों, तुम क्यों खड़े आकाश की ओर देख रहे हो? यही यीशु जो तुम्हारे पास से स्वर्ग पर उठा लिया गया है, जिस रीति से तुमने उसे स्वर्ग को जाते देखा, उसी रीति से फिर वह आएगा। मेरे दोस्तों, यहाँ वादा करता है, जब वो जाता है तो वो बोलता है, उसके जो स्वर्गदूत आते हैं उन लोगों को बताते हैं कि हे गलीली, तुम लोग क्यों ऊपर की ओर देख रहा है? जो यीशु मसीह इस दुनिया में था और वो स्वर्ग गया, वही यीशु मसीह फिर इस दुनिया में आएगा। क्या करने के लिए? हम लोगों को ले जाने के लिए। मेरे दोस्तों, उनकी वादा कभी झूठा नहीं होने वाला है, उनका वादा कभी खत्म नहीं होने वाला है। जो कहा है जरूर वो पूरा करेगा। इसलिए हम लोगों को उनके ऊपर ईमान लाने की जरूरत है, उनके ऊपर हम लोगों को विश्वास करने की जरूरत है कि मेरा यीशु कह के गया है वो जरूर आएगा। उसके लिए हम लोगों को तैयार रहने की जरूरत है। मेरे दोस्तों, अगर हम पढ़ेंगे यूहन्ना चौदह अध्याय तो उसमें हम लोग पाएंगे, यूहन्ना चौदह के हम लोग पढ़ के देखेंगे क्या कहता है। यूहन्ना चौदह, यहां हम लोग पाते हैं कि तुम्हारा मन व्याकुल न हो, परमेश्वर पर विश्वास रखो और मुझ पर भी विश्वास रखो। मेरे पिता के घर में बहुत से रहने के लिए स्थान है, यदि न होते तो मैं तुझसे कह देता, क्योंकि मैं तुम्हारे लिए जगह तैयार करने जाता हूँ। यदि मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ तो फिर आकर तुम्हें अपने यहाँ ले जाऊँगा कि जहाँ मैं रहूँ वहाँ तुम भी रहो। मेरे दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर वादा करता है कि मैं जा रहा हूँ स्वर्ग में, क्या करने के लिए? तुम्हारे घर तैयार करने के लिए। तुम्हारा घर तैयार करने के लिए मैं जा रहा हूं कि जब मैं आऊं तो तुम्हें उस घर में बैठाऊं जहां पर आनंद ही आनंद है। मेरे दोस्तों, उस आनंद के लिए तैयार हो जाएं, उस आनंद को तैयार हो जाएं जो यीशु मसीह हम लोगों को देने जा रहा है। उस आनंद के लिए तैयार हो जाएं जो घर हम लोगों के लिए परमेश्वर यीशु मसीह बनाया है। उस घर में जाने के लिए तैयार हो जाएं। आज वही पारी है, वही आज हम लोग का समय है जो तैयार होने की जरूरत है मेरे दोस्तों। लेकिन बहुत सा लोग ये समझते हैं कि हमारा उद्धार नहीं होने वाला है, ये इधर उधर भटकते हैं, वो उस देवते के ऊपर पड़े हुए हैं, उस देवते की खोज में लगे हुए हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, हम लोगों को वैसा सोचने की, वैसा करने की जरूरत नहीं है। मेरा यीशु मसीह वादा किया है, करके निभाएगा। उन्होंने लोगों को बीच में आया और किया, दिखाया कि मैं ही परमेश्वर हूं, जो कहा वो सत्य हुआ। तो आज उसने कहा है कि मैं फिर लेने के लिए आऊंगा, क्या वो झूठा हो सकता है? नहीं हो सकता है, कभी नहीं हो सकता है। हमें विश्वास करने की जरूरत है, हमें उस पर ईमान लाने की जरूरत है, हमें उसकी वादाओं को अपने दिल में रखने की जरूरत है। मेरे दोस्तों, आज भूले नहीं, उनको याद करने की जरूरत है। वह वादा किया है फिर वह आएगा। इसलिए उसके आने के दिन के लिए हम लोगों को इंतजार करने की जरूरत है। कहीं ऐसा ना हो उन दस कुंवारियों के समान हो जाए। दस कुंवारी की दृष्टांत हम लोग जानते हैं कि दस कुंवारी थी जो अपने दुल्हा के इंतजार कर रही थी, दुल्हा के इंतजार कर रही थी। दसों अपने दिए में तेल भर के दिए जला करके दरवाजे पर उनका इंतजार कर रही थी। लेकिन कुछ समय बीता, सभी का दिया बुझ गया और जब बुझा उस समय फिर जग करके अपने दिया को जलाने लगी। पांच के पास एक्स्ट्रा तेल था जो बुद्धिमान थी, और पांच के पास एक्स्ट्रा तेल नहीं था, वो मूर्ख थी। लेकिन मूर्ख उन बुद्धिमान लड़कियों से मांगने लगी तेल की, बहन मुझे भी तेल दीजिए ताकि हम भी अपने दिया को जला लें। उस समय वो बुद्धिमान लड़की उनको नहीं दी, उनको तेल नहीं दी। यही बोली कि जा कर के बाहर से खरीद लाइए, ये तेल हम लोगों के लिए है, हम लोग नहीं दे सकते हैं, जाइए बाहर से लाइए। वह पांच मूर्ख कुंवारियां बाहर की गई बाजार से खरीदने के लिए। जब ही बाजार की ओर गई, इधर दूल्हा आ चुका, बाजे गाजे के साथ आया और लोग जो इंतजार कर रहे थे, जो दुल्हन इंतजार कर रही थी, वो उसके साथ में अंदर चली गई। जब वो अंदर गई, उसके कुछ समय के बाद में मूर्ख कुंवारियां पांचों पहुंची। पहुंच करके दरवाजे को खटखटाने लगी, बोलने लगी, दुल्हा राजा खोलिए, हम लोग भी आ गए, हम लोगों के पास तेल नहीं था, हम लोग तेल लेने के लिए बाहर में गए थे, अब हम लोग आ गए, इसलिए खोलिए। उस समय बोला, दुल्हा बोलता है, तुम लोग कौन हो? मैं तो जानता नहीं हूं, मैं तो जानता नहीं हूं कि तुम लोग मेरी दुल्हन हो। अगर तुम लोग मेरी दुल्हन होती तो मेरे साथ रहती, तू बाहर नहीं रहती। मेरी दुल्हन होती तो मेरा इंतजार करती। जो मेरी दुल्हन है वो इंतजार कर रही थी, वो अब आ गई है मेरे साथ में, तुम जाओ, मैं तुम्हें नहीं जानता हूं, इसलिए मेरा इंतजार अब मत करना। मेरे दोस्तों, ठीक उसी तरह से मेरा यीशु मसीह इस दुनिया में आने वाला है, इस दुनिया में आने वाला है। जब वो आएगा तो ये दुनिया दो भाग में बंटने वाली है। ये दुनिया के लोग दो भाग में बटेंगे। एक बुद्धिमान की तरह और दूसरे उस मूर्ख की तरफ। जब यीशु मसीह आएंगे तो बहुत से लोग जो इंतजार करते रहेंगे बुद्धिमान दुल्हन की तरह वो उनके साथ होंगे, और जो व्यक्ति इंतजार नहीं करते रहेंगे मूर्ख कुंवारियों के समान होंगे। मेरे दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो कि हम छूट जाएं। मेरा परमेश्वर बुला रहा है, वो नहीं चाह रहा है कि मेरे दोस्तों कोई छूट जाए। वो नहीं चाहता है कि मैं जिसे बनाया हूं वो नाश हो जाए। वो चाहता है कि हर लोग मेरे साथ रहें, अनंत जीवन पाए, मेरा प्रेम को पाए। मेरे दोस्तों, अभी हम लोगों को याद करने की ज़रूरत है, उनके ऊपर धीरज धरने की ज़रूरत है, उनके ऊपर प्रार्थना करने की ज़रूरत है और जागते रहने की ज़रूरत है, धीरज धरने की ज़रूरत है। मेरे दोस्तों, ऐसा ना हो कि हम हमारी धीरज कहीं बदल जाए, क्योंकि ये संसार में बहुत से लोग ऐसे होंगे, लास्ट समय में बहुत से लोग कहेंगे कि मैं ही यीशु मसीह हूँ, मैं ही यीशु मसीह हूँ, चंगाई करने वाला हूँ, मैं ही यीशु मसीह हूँ जो क्रूस पर मरा हूँ। मेरे दोस्तों, विश्वास मत करना। उस समय विश्वास करने की जरूरत नहीं है। हमारा यीशु मसीह आएगा तो चुपचाप नहीं आएगा, वो आएगा बाजे गाजे के साथ। उनके साथ में बहुत से स्वर्गदूत होंगे और उनको हर एक आंख देखेगी। मेरे दोस्तों, ये सब याद रखने की जरूरत है। मेरा यीशु मसीह चुपचाप कभी नहीं आने वाला है। उनके साथ में बहुत से स्वर्गदूत आएंगे और उनको महिमा देंगे। इसलिए हम लोगों को इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है, उनके पास आने की जरूरत है, उनसे प्रार्थना विनती करने की जरूरत है, उनके लिए जागने की जरूरत है। उन लोगों के बस में आने की जरूरत नहीं है जो बोलते हैं पर करते नहीं, वो लोग जो करते हैं पर बोलते नहीं, ऐसी ऐसी कामों में फंसे हुए हैं। मेरे दोस्तों, हमें उन लोगों की तरह नहीं बनने की ज़रूरत है, उनके समान हम लोगों को बनने की ज़रूरत नहीं है। उनके पास कुछ नहीं है, उनके पास कोई रास्ता नहीं है, लेकिन मेरे परमेश्वर सभी रास्ता दिखाए हैं। हम लोगों को ये धर्मशास्त्र दिए हैं, उसको पढ़ते रहना जरूरी है और उनके साथ रहने की ज़रूरत है। मेरे दोस्तों, अभी से ही उनको याद करें। वो आएगा, जरूर आएगा। उनके आने का समय हो चुका है, क्योंकि संसार में हम लोग देखते हैं उसके आने के लिए, आने के पहले बहुत सा चिन्ह दिखाई देंगे। जब यीशु मसीह के चेले लोग थे उस समय उनसे पूछ रहे थे, हे गुरु, आप ये बताइए कि जब तू आएगा तो उसके आने का चिन्ह क्या होगा, उसके आने का चिन्ह क्या होगा। उस समय परमेश्वर ने उन लोगों को बताया, देखो तुम घबरा मत जाना, क्योंकि बहुत सा कलेश इस दुनिया में आने वाला है। लोग बहुत से लोग अपने आप को कहेंगे मैं ही परमेश्वर हूं, लेकिन विश्वास मत करना। बहुत से लोग चंगाई करेंगे, बहुत से लोग लोगों को भरमाएंगे, लेकिन उस पर विश्वास मत करना। उस पर विश्वास नहीं करने का जरूरत है। आज बहुत सी संसार में देख रहे हैं लोगों को, देखिए भीड़ लगी हुई है देवता के ऊपर, लोग यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, उस पर्व को मना रहे हैं, उस पर्व को मना रहे हैं कि हमारा परमेश्वर खुश रहे। अपने परमेश्वर को खुश करने के लिए लोग क्या से क्या नहीं करते हैं, कितने पैसे को फेंक रहे हैं, कितना चीज करते हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, हम सब भूले नहीं, हम सबों को याद करने की जरूरत है। हमारा परमेश्वर वैसा करने के लिए नहीं बोलता है। हमारा परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है। वो कहता है मैं इस दुनिया के किसी भी चीज से प्रसन्न नहीं होने वाला हूँ। मैं फूल माला से प्रसन्न नहीं होता, मैं मिठाई चढ़ाने से प्रसन्न नहीं होता, मैं बलिदान से प्रसन्न नहीं होता। मेरे लिए टूटा हुआ मन लेकर आओ, मेरे पास आकर के बोलो कि प्रभु मैं तो कुछ नहीं हूँ, मैं गलती किया हूँ, प्रभु मेरे गलती को माफ कर दे। परमेश्वर मेरा दया करने वाला परमेश्वर है। मेरा परमेश्वर लोगों के ऊपर दया करता है। जो उसके पास आता है उसे कभी नहीं त्यागता है, उसे कभी नहीं छोड़ता। मेरे दोस्तों, उसको अपना ले, उसे मत छोड़े, क्योंकि उसके पास उधार है। उसको मत त्यागे, उसके पास उधार है। उसकी उधार को मत छोड़ें। अगर हम उधार को छोड़ते हैं तो हम नाश हो जाएंगे। मेरे दोस्तों, अभी हम सबको उसके ऊपर याद करने की ज़रूरत है, उसकी कही हुई बातों पर विश्वास करने की ज़रूरत है। इसलिए आइए हम एक वर्स पढ़ते हैं। दूसरा थिस्सलुनीकी हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा थिस्सलुनीकी क्या कहता है? दूसरा थिस्सलुनीकी के एक के आठ और नौ पढ़ेंगे। एक के आठ नौ यहाँ पर। पर हम जानते हैं कि यदि कोई व्यवस्था को उचित रीति से काम में लाए तो वह भली है, यह जानकर कि व्यवस्था धर्मी जन के लिए नहीं पर अधर्मियों, निरंकुशों, भक्तिहीनों, पापियों, अपवित्र और शुद्ध मनुष्यों, माँ बाप के घात करने वालों, हत्याओं। ये सब यहाँ हम लोग पाते हैं कि हमारा परमेश्वर यहाँ पर यह बताना चाहता है कि धर्मियों के लिए ये उसकी व्यवस्था को अपनाए ऐसा ना कि धर्मी समझ करके अपने आप को पापी समझ करके अपनाएं और उसके धर्मशास्त्रों को न भूले। जो भी कहता है हमारा परमेश्वर सही कहता है, उसको अपनाने की ज़रूरत है। हमें उन लोगों के जैसा भटकने की ज़रूरत नहीं है। उन्हें भटक, जो भटक जाएगा वो नाश हो जाएगा। मेरे दोस्तों, आज आपकी टाइम है, ये आपका समय है अभी उनको ग्रहण करने के लिए, उनके किए हुए कार्य को वर्णन करने के लिए, क्योंकि संसार में बहुत सा लोग अपने अपने नाम की माला जप रहे हैं, अपने अपने लोगों को, अपने अपने देवता को प्रसन्न कर रहे हैं। मेरे दोस्तों, उन सबों के जैसा हमें भटकने की ज़रूरत नहीं है, उन सबों के जैसा हमें नहीं रहने की ज़रूरत है। हमें तैयार रहने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा परमेश्वर परमेश्वर है। जब हम नहीं तैयार रहेंगे तो ठीक उनके जैसा हो जाएंगे जो नूह के समय में हमारे संसार के लोग डूब मरे। नूह के समय में संसार के लोग डूब मरे क्योंकि नूह के ऊपर विश्वास नहीं किए, नूह के ऊपर अपनी ध्यान नहीं लगाए। इसलिए मेरे दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम नूह के समय के लोगों के जैसा हो जाए। अभी आपकी समय है, इस समय में यदि परमेश्वर को नहीं ग्रहण करेंगे, परमेश्वर के पास नहीं आएंगे, परमेश्वर के कही हुई बात पर विश्वास नहीं करेंगे, तो मेरे दोस्तों ठीक उसी के प्रकार होंगे, उसी के जैसे हो जाएंगे जो नाश हो गए। नाश से बचना है तो मेरे दोस्तों परमेश्वर के पास आने की जरूरत है। परमेश्वर हमें छुटकारा देगा। परमेश्वर हमारा जिंदा रखने वाला परमेश्वर है। परमेश्वर हमारा दुख में साथ देने वाला परमेश्वर है। मेरे दोस्तों, मेरे परमेश्वर को ना भूलें, मेरे परमेश्वर के पास आइए, मेरे परमेश्वर से विनती कीजिए, क्योंकि हमारा परमेश्वर उद्धार करने वाला परमेश्वर है। वो आ रहा है और हमें ले जाने के लिए आ रहा है। वो आ रहा है हमें उस अनंत जीवन को देने के लिए आ रहा है। इसलिए आज आपकी टाइम है, उसको अपनाने की जरूरत है। जो जहाँ कहीं भी हो उनके पास आए, जो कहीं से भी हो अपने दिल को खोल ले, जो जहाँ कहीं भी हो अपने दिमाग में बना ले कि केवल यीशु मसीह के द्वारा उद्धार मिलने वाला है, उसी मसीह के सिवाय और किसी के द्वारा उद्धार नहीं मिलने वाला है। मेरे दोस्तों, अपने मन में यकीन कर ले, अपने मन में विश्वास कर ले और उसके कहे हुए बातों पर उसको ग्रहण कर ले, क्योंकि हमारा परमेश्वर यीशु मसीह आ रहा है, जल्दी आएगा। इसलिए हमें अभी से ही तैयार रहने की जरूरत है। ऐसा ना हो कि उन मूर्ख कुमारियों के समान हमें बाहर रहना पड़े, ऐसा ना हो कि उन मूर्ख कुमारियों के समान हमें छूट जाना पड़े, ऐसा ना हो कि उस मूर्ख कुमारियों के समान परमेश्वर हमको बोल दे कि हम तुझे नहीं जानते हैं। मेरे दोस्तों, हमें वैसे बनना है जो अच्छी कुंवारी थी, जो बुद्धिमान थी, अपने परमेश्वर की इंतजार करती थी। हमें भी उन परमेश्वर की इंतजार करने की जरूरत है। वही परमेश्वर है, वही परमेश्वर आज भी आने वाला है जो दूल्हे बन करके उन कुंवारियों के बीच में आया था। मेरे दोस्तों, अभी भी वही यीशु मसीह है, दुल्हा रूपी इस संसार में आने वाला है। उनके इंतजार करने की जरूरत है, उनके तेल को रखने की जरूरत है, उनके वचन को रखने की जरूरत है। ये वचन सुनिए, अपने दिमाग में लगाइए, अपने दिमाग में रखिए, अपने लिए इस पर चलने की कोशिश कीजिए। मेरे दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो हम भटक जाएं, कहीं ऐसा ना हो शैतान के बस में चले जाएं, कहीं ऐसा ना हो किसी दूसरे देवताओं के पीछे दौड़ने लगे। मेरे दोस्तों, हमें याद रखने की ज़रूरत है, हमें उस दिन के याद करने की ज़रूरत है जिस दिन हमारा यीशु मसीह आने वाला है। जिस दिन वो आएगा, हमें संसार के दो कोने में बांटेगा, दो ग्रुप में बांटेगा। वो दो ग्रुप, एक दाहिनी तरफ, एक बाईं तरफ। मेरे दोस्तों, बाईं तरफ वाले उसका विरोधी रहेंगे और दाहिनी तरफ उसके लोग रहेंगे। मेरे दोस्तों, आपको ये आज सोचने की जरूरत है कि हम किस तरफ जाएंगे। हम परमेश्वर के विरुद्ध में जाएंगे कि हम परमेश्वर के तरफ जाएंगे। यदि परमेश्वर के जाना तरफ जाना चाहते हैं तो अच्छे यीशु मसीह का सेवक बनिए, यीशु मसीह के इंतजार कीजिए, यीशु मसीह के वचन को अपने दिल में रखिए, यीशु मसीह के हर काम को करने के लिए तैयार हो जाइए। हर मनुष्य को फर्ज बनता है कि हम यीशु मसीह के पास रहें, यीशु मसीह के अनंत जीवन को अपनाएं। यीशु मसीह जो घर हम लोगों के लिए बनाने के लिए गया है वो घर हम लोगों के लिए हो सके। मेरे दोस्तों, कहीं ऐसा ना हो कि वो घर हमसे छूट जाए और बाएं वालों से लोग परमेश्वर बोलेगा, हे मेरे विरोधी लोगों, हे मेरे दुष्ट लोगों, तुम मेरे यहाँ से चले जाओ, क्योंकि हम प्यासे थे, तूने मुझे पानी नहीं दिया, हम भूखे थे, तूने मुझे खाना नहीं दिया, हम परदेसी थे, तूने मुझे अपने घर में नहीं बैठाया। मेरे दोस्तों, उन लोगों के जैसा नहीं बनना है। आज ही विचार कर लीजिए, आज ही उन लोगों के बात को भूल जाइए जो लोग संसार में भरमाने वाले हैं। संसार में भरमाने वाले के पीछे न पड़े। सर, संसार में लोग कहते हैं कि हम ही परमेश्वर हैं, जो पूजा से खुश होते हैं उनके पीछे मत जाइए, जो दर्शन से खुश होते हैं उनके पास मत जाइए। मेरा परमेश्वर दर्शन करने के लिए नहीं है, मेरा परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है, वो आने वाला है। हमें धीरज रख करके जरूरत है, धीरज रखने की जरूरत है, उनके से प्यार करने की ज़रूरत है, उनकी प्रार्थनाओं को सुनने की ज़रूरत है। मेरे दोस्तों, उनसे प्रार्थना करने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारा परमेश्वर सच्चा परमेश्वर है। यीशु मसीह दुनिया का सच्चा परमेश्वर है। आइए हम उसके लिए हम तैयार होंगे, अपने दिल को तैयार करेंगे और उनसे प्रार्थना करेंगे।
दीनदयाल पिता परमेश्वर, तेरा धन्यवाद देते हैं कि तू मौका दिया है कि हम लोग तेरे आने के दिन के बारे में जान सकते हैं, तेरे आने के समय को इंतजार कर सकते हैं। प्रभु तू जरूर आने वाला है। तू जब आए तो हमारे भाई सबको, हमारे बहनों को तू अपने उस दरबार में ले जाए जो हम लोगों के लिए तैयार करने के लिए आया है। प्रभु तू सच्चा परमेश्वर है, तू दया का सागर परमेश्वर है। जो भी हम तेरे बारे में बताएं हमारे भाई बहनों के दिमाग में लगने सके, उन्हें याद करने सके, ताकि तेरे आने के लिए काम करें। दीनहीन प्रार्थना को यीशु मसीह के मीठे और मधुर महान नाम से मांगे हैं, दया कीजिए और स्वर्ग राज में ग्रहण कीजिए। आमीन।